बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आपने अपनी फर्स्ट लाइन ऑफ कोड हमारे साथ कैसे लिखनी है। अगर आप programming में बिल्कुल नए हैं तो घबराने की ज़रूरत ही नहीं है। हम आपको सिखाने वाले हैं कि फर्स्ट लाइन ऑफ कोड यानी कि programming की शुरुआत कैसे करनी है। स्टार्ट करें फिर। आपने पिछली वीडियो में देखा होगा कि हमने Python और वी एस कोड को इंस्टॉल किया। चलें अब आपको लाइन ऑफ कोड लिखना सिखाते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम कमांड प्रॉम्प्ट पे जाते हैं, यहाँ पे लिखते हैं सी एम डी। Python को स्टार्ट करने के लिए हम यहाँ पे जाते हैं, इसको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करते हैं, तो आपके पास इस तरीके से कमांड प्रॉम्प्ट जो है वो ओपन हो जाएगा। इसके अंदर लिखने के लिए आप कुछ चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर मैं लिखता हूँ कि Python को रन करो तो इससे Python ओपन हो जाता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे Python का कोड लिखेंगे और Python रन कर पड़ेगा। एक तरीका यह है जो मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया। दूसरा ये था कि यहाँ पे स्टार्ट में जाने के बाद Python लिखें और डायरेक्टली Python के सॉफ्टवेयर के अंदर लिखना स्टार्ट कर दें, यानी कि इसको मैं थोड़ा सा छोटा करता हूँ, ये दूसरे वाली Python 3.11 की विंडो के अंदर। तो हम दोनों तरीके से Python को रन कर सकते हैं। यूजुअली क्या होता है, लोग जो हैं वो कमांड प्रॉम्प्ट के थ्रू Python को रन करते हैं बिगिनिंग के लिए। तो अगर मैंने Python को बोलना है कि Python मेरा नाम लिखो, तो Python को कैसे बोलेंगे इस पे डिपेंड करता है कि हम Python की ज़ुबान के साथ कैसे काम करते हैं। फॉर एग्जांपल Python मेरा नाम लिखो, तो Python कहेगा भाई मैं नहीं समझ सकता, इनवैलिड सिंटैक्स, यानी कि एरर। सिंटैक्स का मतलब है कि ज़ुबान, ज़ुबान क्या, जैसे मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ urdu के अंदर या hindi के अंदर, आप समझ रहे हैं, तो अगर ये इनवैलिड है इसका मतलब ये आपको मेरी बात की समझ नहीं आ रही, ठीक है। अगर मैं सीधा जर्मन में स्टार्ट कर दूँ तो आपको urdu की तो समझ आ रही है, hindi की आ रही है, लेकिन फिर जर्मन की नहीं आएगी। So this is the thing, you need to be careful when you are writing a code on Python. कैसे? अगर मैं इसको कहूँ Python मेरा नाम अम्मार है, तो ये क्या करेगा, फिर कहेगा कोई एरर है, आप इसको दोबारा से चेक करो। मैं यहाँ पे कहता हूँ अच्छा फिर कैसे लिखें, तो Python को बताने के लिए आपको लिखना पड़ेगा Python प्रिंट, ठीक है, मतलब Python को आपने ओपन किया, यहाँ पे लिखेंगे प्रिंट। प्रिंट लिखने के बाद आप पेरेंथेसिस ओपन करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे अम्मार। इसको एंटर करूँगा तो आप देखें कि यहाँ पे Python ने मेरा नाम आउटपुट में प्रिंट कर दिया। तो ये आपकी फर्स्ट लाइन ऑफ कोड होगी। आप प्लीज़ अपना नाम लिखें और उसकी जो कोड है वो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर पेस्ट करें ताकि मुझे पता चले कि आप इस पे काम कर रहे हैं, ठीक है। एक तो ये तरीका है फर्स्ट लाइन ऑफ कोड लिखने का। दूसरा ये है Python, फॉर एग्जांपल यहाँ पे लिखता हूँ मैं प्रिंट, कुछ और प्रिंट करवाते हैं, इसको कहते हैं लिखो हेलो वर्ल्ड। तो यूजुअली जब आप बहुत बड़ी बड़ी इंग्लिश की programming की क्लासेस लेते हैं तो हेलो वर्ल्ड वहाँ पे लिखते हैं। तो इस तरीके से आपका प्रिंट लिखने के बाद Python के programming के अंदर वो हल हो रहा है। अगर मैं कहूँ प्रिंट थ्री प्लस फोर। अब इसमें मैंने पेरेंथेसिस के ऊपर कोटेशन मार्क्स नहीं लगाए, वो क्यों नहीं लगाए वो हम आगे देखेंगे। तो आप देखें तो ये three point three plus four को प्रिंट करके यहाँ पे लिख देगा, ठीक है। सिंपली आप थ्री प्लस फोर भी लिखेंगे तो ये Python उसको जो है वो डिफरेंट किस्म के पैरामीटर्स के थ्रू प्लस कर देगा। तो इस तरीके से हम Python को अच्छे फर्स्ट लाइन ऑफ कोड के थ्रू रन कर सकते हैं। ये तो होगी लाइन बाय लाइन चलने का तरीका। मैंने पहले लिखा Python प्रिंट अमार, यानी कि प्रिंट अमार, फिर मैंने लिखा प्रिंट हेलो वर्ल्ड, फिर मैंने लिखा प्रिंट थ्री बाई फोर। अगर मैंने ये तीनों इकट्ठे लिखने हों तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक सॉफ्टवेयर आता है जिसका नाम है नोटपैड। आप उसकी एक फ़ाइल बनाएंगे, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट बनाएंगे, इसके अंदर लिखेंगे जनाबे वाला कि आपने इसका नाम लिखा है स्क्रिप्ट, ठीक है, और तीन लाइनें हमने इकट्ठी लिखनी है, इसको डॉट पी वाई कर देना है। अब अक्सर औकात आपकी ये पी वाई की फ़ाइल यहाँ पे Python की फ़ाइल नहीं कंसिडर होती। रीज़न क्या है, क्योंकि आपने विंडोज़ में जाना है, व्यू में जाना है और यहाँ पे फाइल नेम एंड एक्सटेंशंस को ओपन कर लेना है, ठीक है। अब आप चेक करें, असल में ये टेक्स्ट फाइल है टी एक्स टी की डेस्कटॉप के ऊपर। इसको मैं रीनेम करता हूँ एफ टू दबा के, तो ये रीनेम हो जाएगी। फॉर एग्जांपल मैं डेस्कटॉप पे गया, मैंने यहाँ पे डॉट टी एक्स टी को रिमूव करके at the end dot P Y लिख दिया। उसने बोला करनी है कन्वर्ट, मैंने कहा हाँ करनी है। तो इसके अंदर फाइल के अंदर अब हमने टेक्स्ट को लिखना है। कैसे? फॉर एग्जांपल मैं इसको नोटपैड से ओपन करता हूँ इस फाइल को। अब इसके अंदर मैं वो तीन लाइन ऑफ कोड जो मैंने पहले वहाँ पे लिखी थी वो यहाँ पे लिखूंगा, ठीक है। तैयार हैं जी आप लोग देखने के लिए वो कैसे लिखनी है? चले लिखते हैं। यहाँ पे लिखना है प्रिंट। प्रिंट लिखने के बाद आपने लिखना है जैसे मैंने लिखा था अम्मार, ये मैंने बंद कर दी लाइन इसकी। फिर दूसरी लाइन पे आया, अब मैंने बोला प्रिंट करो, क्या करना है प्रिंट हेलो वर्ल्ड, ठीक है। फिर मैं तीसरी लाइन कहता हूँ कि प्रिंट थ्री प्लस फोर। ये करने के बाद मैंने इसको कंट्रोल एस करके सेव कर लिया इस फाइल को, स्क्रिप्ट डॉट पाई की फाइल को, ठीक है। अब मैं कमांड प्रॉम्प्ट में जाता हूँ, मैं यहाँ पे एग्जिट करता हूँ अपने कमांड प्रॉम्प्ट के Python के प्रोग्राम से। एग्जिट लिखने के बाद तो मैं स्टार्ट में जहाँ पे था एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर वहीं पे आ गया हूँ। अब आपने देखा कि मैं Python में था, मैंने एग्जिट किया, Python से बाहर आ गया। अगर मैंने दोबारा Python में जाना है, Python लिखूंगा तो Python के अंदर चला गया, ये मैं Python से बाहर आ गया। तो ये एग्जिट जो है दरवाजे का काम करता है। अब हमने आगे क्या करना है, यहाँ पे हमने डेस्कटॉप पे जाना है, सी डी डेस्कटॉप। तो हमने चेंज डायरेक्टरी की और हमें डेस्कटॉप पे जाने के लिए डेस्कटॉप में आ गए। ये कैसे होता है, क्योंकि जब हम काम कर रहे हैं, हम अपने यूज़र नेम के अंदर कर रहे हैं, हमने वो फोल्डर चेंज करके हम डेस्कटॉप पे चले गए, चेंज डायरेक्टरी स्पेस डेस्कटॉप।
अगर आपके पास ये वाली फाइल इस तरह ओपन होती है तो यहाँ पे आप लिखेंगे Python, Python के साथ ही आप स्क्रिप्ट डॉट पी वाई की फाइल का नाम लिख देंगे, ठीक है। तो हमने ये तीनों लाइंस जो हैं उस फाइल में सेव करके यहाँ पे रन करनी है, तो मैं एंटर करूँगा तो आप देखें तीनों की तीनों फाइल्स इकट्ठी रन हो गई हैं। अब यहाँ पे एक मिस्टेक है हमारे पास, वो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ये मिस्टेक कैसे हमने, अ, रिमूव करनी है, तो मिस्टेक को बताने के लिए कमेंट सेक्शन में ज़रूर टाइप कीजिएगा। तो ये होगी जी Python की फर्स्ट लाइन ऑफ code. मुबारक हो, आपने आज हमारे साथ लिखी। अगर आपको पहले से पता था तो फिर भी मुबारक हो, आज आपने हमारे साथ प्रैक्टिस की। अगली वीडियो में मिलते हैं, अपना ख्याल रखें।